गुजरात पुलिस ने बोटाड जिले में पटरी पर लोहे का स्लैब रखकर यात्री ट्रेन में तोड़फोड़ करने की कोशिश करने के आरोप में दो लोगों को गिरफ्तार किया है। अधिकारियों ने बताया कि आरोपियों ने ट्रेन को पटरी से उतारकर या रुकवाकर यात्रियों को लूटने की योजना बनाई थी। घटना 25 सितंबर को सुबह करीब तीन बजे कुंडली गांव के पास हुई। लोहे के टुकड़े से टकराने के बाद ट्रेन पटरी से नहीं उतरी, जिससे संभावित आपदा टल गई। बोटाड के पुलिस अधीक्षक किशोर बलोलिया ने बताया, बोटाड जिले के रानपुर पुलिस स्टेशन की सीमा से गुजर रही ओखा-भावनगर पैसेंजर ट्रेन एक नौ दो एक शून्य सुबह करीब तीन बजे सीमेंट स्लीपर के बगल में पटरी पर रखे चार फीट लंबे पुराने रेल के टुकड़े से टकरा गई। उन्होंने कहा, ट्रेन पटरी के बीच में खड़ी लोहे की रेल के टुकड़े से टकरा गई, जिसके बाद इसे कई घंटों तक वहीं रुकना पड़ा। जांच में पता चला है कि दो आरोपियों रमेश और जयेश ने ट्रेन के पटरी से उतरने के बाद यात्रियों का सामान लूटने की साजिश रची थी। दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जांच में पता चला है कि रमेश और जयेश नामक दो आरोपियों ने ट्रेन के पटरी से उतरने के बाद यात्रियों का सामान लूटने की साजिश रची थी। दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। किशोर बलोलिया ने बताया, चूंकि यह एक बहुत गंभीर अपराध है, इसलिए बोटाद जिला पुलिस, रेलवे सुरक्षा बल, एटीएस और केंद्र की विभिन्न एजेंसियों ने जांच की। इस घटना के दो आरोपियों रमेश और जयेश को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्होंने ट्रेन के पटरी से उतरने के बाद यात्रियों के पैसे और अन्य सामान लूटने की साजिश रची थी। ये घटना सोमवार को सूरत में तीन रेलवे कर्मचारियों की गिरफ्तारी के बाद हुई है, जिन पर कथित तौर पर ट्रैक से छेड़छाड़ करने और पहचान हासिल करने के लिए तोड़फोड़ की धमकी देने का आरोप है। उन्होंने रेलवे अधिकारियों को कुछ बदमाशों के बारे में सूचित किया था, जो एक ट्रैक से इलास्टिक क्लिप और दो फिश प्लेट हटाकर ट्रेन को पटरी से उतारने के लिए दूसरे ट्रैक पर लगा रहे थे। अधिकारियों ने बताया कि उन्होंने यह सुनिश्चित करने के लिए ऐसा किया कि उन्हें सम्मानित किया जाएगा और उन्हें रात की ड्यूटी पर तैनात किया जाएगा, जिससे उन्हें दिन में परिवार के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा।
रोज़ाना ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।